दोस्तों फाइनली जाओमी ने अपने रेडमी वाइटू को इंडिया में लांच कर दिया जो कि एक सेल्फी फॉन है और इस फॉन में बहुत एचे स्पेसिफिकेशन हमें देखने को मिलते है जो कि यह फॉन भी हमारे जो किलर फॉन्स की लिस्ट है जिसमें की एसुस जैन फ इन की अघर सबसे पहलेए सब्से जुट के 哉नियों पशन की बात जाये हो इस फॉन है वाइट इप्रण के दिजान baskल बिजली लिञा देखने को में मिलेगा वैसा यह मैंD तो मिलता सब कुछ बोन्ट की जाये तो में 5.99 एक चरलाष एन्दी प्लस डाशण का 18 ratio 9 accept ratio का डिस्पले देखने को मिलता है जो कि अपनी प्राइस देजर बहुती साइड डिस्पले है और अगर इसके एक्स्ट्रा हाडवेर की बात की जाए तो हमें इसमें Qualcomm Snapdragon 625 का प्रोसेसर देखने को मिलता है और अगर इस फोन के बैटरी की बात की जाए तो हमें सब्सक्राइब की बात की जाए तो हमें बहुत अच्छा बताया जा रहा है जो कि बैटरी मैंजमेंट में टोटली बेस्ट बताया जा रहा है जिसमें कि हमें 31 तक का स्टेंड बाय मिल सेकता है और कर इस फोन के प्लार सेक्षिन की बात की जाए तो हमें रेर में प्लॉस-फाइफ मेगापिक्शल का के साथ देखने को मिलता है और इस स्वान में टोटली एयए बेस्ट management किया गया सब कुछ तो हमें camera में भी management देखने को मिलता है इसमें front camera में हमें 16 Megapixel camera सिंगल camera मिलता है और इसमें पोट्रेट मोड का option मिल जाता है और इसके जो depth sensing है में front camera में भी depth sensing मिलता है जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे काम करता है हमने हमें कुछ shorts भी दिखाए गए थे एमाई के launch event में जो कि बहुत ही अच्छे थे और object के जो corner है वह हमें बहुत ही अच्छे से feel कर पा रहे थे object को जो अब उसका backward portion था उसे बहुत ही अलग feel कर पा रहे थे फॉन के अगर overall design की बात की जाए तो हमें phone के back में camera के पास fingerprint sensor देखने को मिलता है और उसी के साथ phone में हमें जो network engine है वह अच्छे से देखने को मिल जाते हैं उस design को feel कर सकते हैं इसलिए इसकी design थोड़ी सी change हो सकती है और इसकी design थोड़ी different करके बहुत ही good looking भी बनाई गई है और में इस phone में face unlock भी देखने को मिल जाएगा जो कि 2018 का एक trend रहा था कि हमें 2018 के सारे phone से face unlock देखने को मिले था और अगर इस phone के अब storage की बात की जाए तो हमें इसके storage में दो variant देखने को मिलेंगे जो की एक होगा 3GB 32GB और एक होगा 4GB 400GB जो 332 वाला variant है वह मार्केट में 10,000 तक देखने को मिलेगा और जो 444 वाला variant है वह मार्केट में 13,000 में देखने को मिलेगा दोनों केस में हम एक extra memory card लगाने का dedicated memory card लगाने का option मिल जाता है इसमें हमें hybrid slot नहीं मिलते हैं जो कि एक बहुत ही चीज दी कि इस phone में अगर हम इस phone के base variant में देखा जाए तो बहुत एचा phone है पूरा लेने लाइक और अपनी प्राइस को पूरा जस्टिफाइक होन है तो at last thanks for watching अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो अगर किसी और के लिए helpful हो सकती हो तो please मेरे वीडियो को share करें और जात जाते चैनल को ज़रू झाल